आज मद होस हुआ जाए रे मेरा मन मेरा मन मेरा मन सरारत करने को लल चाए रे मेरा मन मेरा मन मेरा मन आज मद होस हुआ जाए रे मेरा मन मेरा मन मेरा मन सरारत करने को लल चाए रे मेरा मन मेरा मन नमस्कार वंदं प्रणाम कुरुपिया ओम हिमान सुश्रीका हारदिक वंदन नमस्कार प्रणाम स्विकार करें अवतरित हो रहे उतर रहे प्रगठ हो रहे खिल रहे बरस रहे संपूर्ण नया संपूर्ण ताजा मंगडवार ये मंगल में मंगडवार वो मंगडवार है जो इस मृत्वी पर इस मृत्यू लोग पर प्रथम संपय अवतरित हो रहा है परम सक्ति की महा मुल्ले भेट हमारे सब के हाथों में ताकि इस मृत्यू लोक में इस पृत्वी पर जीवन की अदभूत रहश्य मैयात्रा है देखो कितनी रहश्य मैयात्रा है हम सब है कौन हमारे सब के बीच क्या सबंद है हम सब कहां से आ रहे हैं हम क्या कर रहे हैं इस पृत्वी पर क्यों कर रहे हैं और हम सब कहां बैते हुए जा रहे हैं, कितनी अद्भूत रहस्यमय यात्रा, इस यात्रा को समझने के लिए आज का दिन एक अवसर और इस मृत्यू लोग पर हमारे हाथों में, जो अब हमें खोना नहीं है, और जीवन का परम स्वार, अनेक रंगों से रंगा हुआ, ये हताशा भी है, निराशा भी है, प्रसंता भी है, मान भी है, सनमान भी है, अपमान भी है, निंदा भी है, जीत भी है, हार भी है, अजबूत जीवन का रस, स्वात हम ले सके, इसलिए परम सक्ति की अपने बच्चों को हम सब को महा मुल्य बेट आजका जो मंगल पार प्रगट होनी को जा रहा है सबसे पहले आओ मेरे साथ मिलकर हम सब स्वागत करे नए सूर्य का नए जीवन का, नए धर्म का प्राथना अनुसरन करे प्रात्रकाल की पवित्र प्राथना स्वागत प्राथना ठीक से अनुभव करे स्वागत और अपने रिदे के द्वारों को खोल दे नए जीवन के लिए हम स्वागत करते हैं नए सूर्य का हम स्वागत करते हैं नए रोशनी का हम स्वागत करते हैं नए ताजी हवाओं का हम स्वागत करते हैं नए ताजी हवाओं का हम स्वागत करते हैं नई ताजी बाहरों का हम स्वागत करते हैं नई सुनहरे मंगड मैं मंगलवार का हम स्वागत करते हैं नई जीवन का हम स्वागत करते हैं नई धर्म का हम साधत है धर्म अर्थाद जीवन जीने का मार्ग दर्षन जीवन जीने की महाकला किस तरह से प्रसंतम जीवन जीया जा सकता है उसका मार्ग दर्षन अर्थाद धर्म मंगणवार का अर्थ है प्रसंता प्रसंता का अर्थ है खिलना फुलों की तरव मंगणवार का अर्थ है मंगल में जीवन अर्थाद हलका फुलका रहना मैं आपको एक प्रस्ण पूछूँगा समझ की विकास के लिए जैसे जैसे हमारा जीवन आगे बढ़े हमारे जीवन में प्रसंता बढ़नी चाहिए या गटनी चाहिए आप क्या कहते हो अगर आप मुझे पूछो तो मैं कहूँगा नहीं प्रसंता बढ़नी चाहिए क्योंकि प्रसंता आत्मिक गूण है विस्तार का गूण है और जैसे जैसे हमारे जीवन की समझ बढ़ती है अपने आप हम हमारे स्ववाव की और खीचते है धर्म की और खीचते है अपने आप हमारे वितर से प्रस्ण अउतरित होता है सत्य क्या है उसे कैसे पाया जा सकता है आत्मा क्या है कहां है परमात्मा है की नहीं है ये सारे प्रस्ण हमारे भीतर से अपने आप अउतरित होने लगते हैं ये जीवन का विकास है किवल इंद्रिय अगत भोग विलास जीवन नहीं है और आप करके देखना इंद्रिय अगत भोग विलास कि पीछे अगर आपका रस्त है आप करते जाओ करते जाओ और देखते जाओ आपके जीवन में प्रसंता बढ़ती है या गड़ती है अगर मैं आपको कहूं मनुष्य के जीवन में प्रसंता की व्यवस्तित समझ हो और विकास हो प्रसं समाफ्त हो जाए, entertainment इसलिए है कि मनुस्य भीतर से दुखी है, बाहर-बाहर हम हसते है, हसाते है, लेकिन भीतर अगर हम देखे, अगर आप अकेले हो जाओ, एक रुम में बंद, और देखो कि सच में प्रसंता कितनी है, रदे की अंदर, आपको पता चलेगा, हतासा निराशा दुख है, और ये दुख जो है, स्वयम को भूलने का दुख है, विश्मरण हो गया, हम कौन है, हमारी आत्मा क्या है, उसे समझने का जो अवसर है, हम खोते चले जा रहे हैं, लेकिन मैं आपको कहूं, जो आपकी व्यक्तिगत समझ है, ये सामोहिक समझने हैं, व्यक्तिग करना मेरा लक्ष है तो उसके पीछे मुझे पूरी दोड़ लगानी है पूरी और समझ के साथ कि मैं डॉलर पाउंड कमाता हूं अपनी समरुद्धी बढ़ाता हूं लोकिक समरुद्धी इससे क्या मेरी प्रसंता बढ़ रही है मेरा हलका फुलका फन है वो बढ़ रहा है पुलकापन इंडिकेटर है और देखो आज मंगडवार भी है और गनेश चतुर्थी भी क्यों चतुर्थी के दिन गनेश को जोड़ दिया गनेश के चार हाथ आप देखोगे गनेश के चार हाथ गनेश को हम जब कुछ कोई भी नया काम करते हैं तो उसमें गनेश की करते हैं मैं आपको बताता हूं गणेस है वो साक्षी का संकेत है साक्षित्व का अर्थ क्या होता है हम जो काम करने को जा रहे हैं सफल हो तो भी मैं मेरे केंद्र में स्वस्त अगर वो सफल ना हो तो भी में मेरे केंद्र पर स्वस्त इसलिए पहले हम गणेस का पूजन करते ह कि हमें साक्षित्व की सक्ति दो, ये पूजा का शार है, आप देखोगे, मुशिक पर बिठाए हुए गणेश, गणेश का कद देखो, मुशिक का कद देखो, इसमें दो रहर्ष से है, एक है, एक संकेत है, पर्यावरन का रक्षन, और दुसरा संकेत है, बी लाइट, हल्का का पन, हल्का फुल का पन का अर्थ क्या है, समझ लो, आज कोई मेरी मजा कुड़ाए, तो मुझे मेरे भीतर देखना है, मुझे धका लगता है, कोई मेरी मजा कुड़ाए, तो मुझे धका लगता है, अगर धका लगता है, तो इतना ही अर्थ है, कि अभी सुक्ष्म अहंक मेरे भीतर है और उहंकार तो सत्य है ही नहीं मैं सत्य है ही नहीं मैं कब तक रहेगा इस पृत्वी पर उहंकार के साथ हमारा जितना सबंद गहरा उतने जीवन में दुख पीड़ा संताव हताशा निरासा भैचिंता ज्यादा जितना हमारा उहंकार से सबंद विलीन होता जात जीवन में प्रसंता बढ़ती जाती है इसलिए मुशिक पर इतने बढ़े गनेश उसका अर्थ है Be light हलका फुलका पंग के इतने छोटी से मुशिक वहान पर गनेश विराजबान है अर्थात वीतर की lightness हलका फुलका पंग गनेश के बड़े कान क्या संकेत है पूर्ण स्रवन किसी ने निंदा की हसी उडाई वो भी हमने सुन ली किसने हमारा प्रसंसा की वो भी सुन ली गणिस की छोटी सी आँख पहले तुम्हें कहे दू कि मनुष्य का सरीर और हाथी का चहरा क्या दिखाता है ये दिखाता है अहिंकार रह मैं विलीन जो आदर्स जीवन है आदर्स भविस्य है मनुष्य को इस दिशा में काम करने जाना है कि किस तरह से भीतर का उहंकार विलीन हो और इसके लिए जो जीवन के छोटे-छोटे इंसीडन्स है खास करके कोई हमारी मजाक उडाता है या निंदा करता है और धक्का आत है ठीक से देखना है जैसे जैसे आप देखते जाओगे अहंकार विलीन होता जाएका जो अहंकार है वो अजागरुति की निसानी है शुशुप्तता जैसे जैसे हम जागते जाते हैं अहंकार विलीन होता जाता है गणिस की छोटी सी आंख अर्थात निरिक्षन जो मैं कहत हुससद आपको सरीर की समेंदना का दर्शन करे अपने भीतर कौन सा विस्चार चल रहा है उसका दर्शन करे आपके भीतर कैसी भावदसा बनी हुई है उसका दर्शन करे एक भी इंसिडंस को छोटे से छोटा इंसिडंस जैसे मैं अभी आपके समक्ष बोल रहा हूं आप मु कही सब्द है जो मैं कहना चाहता हूं मैं क्या कहने चाहता हूं आप लोगों को क्या intention है मेरा हर जो छोटी छोटी प्रक्रिया क्योंकि ठीक से समझो जो जीवन है वो प्रतिफल हमें बेट मिलता है ऐसा नहीं कि मैं इस प्रुत्वी पर सो साल जीओंगा तो एक ही क्षण में म मिलता है हर सांस के साथ हर नई ताजी सांस के साथ हमें जीवन मिलता जाता है और हर उच्वास के साथ पूराना जीवन समाप्त होता जाता है तो जो निरिक्षन है बारिक निरिक्षन प्रतिफल का वो गणिस की आँखों से दिखाया गया है उसके चार हाथ दो हाथ हैसे है एक हाथ में पास बंदा हुआ है, पास का अर्थ है, हमारा मन, हमारा मन ही बंधन है, ये दिखाया गया है, हम स्वहम बंद जाते हैं, देखो हम ही अपिक्सा खड़ी करते हैं, मन खड़ी करता है अपिक्सा, हम ही बंद जाते हैं, फिर हम मुक्ति के लिए सोचते हैं किस तरह स यह सारी जंजार जो हमने पैदा की उसमें से हम कैसे मुप्त हो तो दूसरे हाथ में जो पास को काटने वाला इंस्ट्रुमेंट है वो दिखाया गया है एक हाथ में लडू है इसका अर्थ है पोस्टिक भोजन ग्रहन करो ऐसा भोजन ग्रहन करो कि जो आपकी भीतर प्रशाद का रूप धारण करे प्रशाद का क्या अर्थ होता है भोजन को ग्रहन करके जो हमारे वीतर प्रशंता का अनुभाव करवाता है जो भोजन तो समझो वो भोजन हमारे लिए प्रशाद हो गया जो लडू है गणेस के हाथ में वो पोस्टिक साहकारी भोजन का संकेत है मनुस बढ़ जाती है और जो चरम सीमा पकड़ती है प्रसंता तो लोब नहीं रहता कि खाली मैं ही प्रसंता का अनुझभाव करूं ये लिए भाय वितर से प्रगण होता है हर मनुस्यप प्रसंता अनुभाव करे अपने जीवन में पूरा जगत हर जीव प्रसंता धारन करे ये गन इसकी आकृति का संकेत है, बड़ा पेट, सब कुछ अपने भीतर, बड़ा पेट का इतना ही अर्थ है, निंदा भी समाली पेट में, प्रसंसा भी समाली, हार भी समाविष्ट हो गई भीतर, जीत भी समाविष्ट हो गई, मान भी समाविष्ट हो गया, अर्था बड़ा पेट जो दिखाया गया है वो पुर्ण स्विकार का संकेत है इस तरह से गणेश शाक्षी का प्रतिक है इसलिए जब हम कोई भी पूजा करते है उसमें प्रारम जो करते है वो साक्षित्व की पूजा से करते है और ये साक्षित्व कहीं बाहर नहीं गणेश कहीं बाहर नहीं गणे हम क्या गलत कर रहे हैं, क्या सही कर रहे हैं, क्या पाप कर रहे हैं, क्या पुर्णे कर रहे हैं, कहां पर हम सत्य बोल रहे हैं, कहां पर हम जूट बोल रहे हैं, सारे के सारे हिसाब हमारे भीतर और जिस दिन मनुस्य की समझ विक्षित होती जाएगी, प्रमानिक होता जाएगा मनुस्य, ठीक से धर्म की समझ मनुस्य के जीवन में अवतरित होने लगेगी, कौर्ट की कोई जरूरत नहीं रहेगी, नो पोलिस थाने की कोई जरूरत रहेगी, मेरे में इतनी हिम्मत आ ये जीवन हम इस पुरुत्वी पर प्राप्त कर सकते हैं अगर ठीक से मनुस्य की समझ सही दिसा में विक्षित होने को लगी आज का ये मंगडवार इस पुरुत्वी पर इस मुरुत्यों लोग पर सर्वेजीवों के लिए कल्यानकारी बना रहो मंगल में बना रहो और आज के दिन जो हमें अपयास करना है वो ये करना है कि कितने light है हम पूरा दिन के बहुत से incidence है कि कोई हमारी मजाक उड़ाए तो बृतर ठका लगता है ठीक से देखना लगता है तो भी मुझे समझना है कि अभी है मेरा स्पहंकार किसी और को दिखाने की ये बात नहीं धर्म है अपनी समझ के लिए अपने को जानने के लिए आज का ये मंगडवार फिर से कहूं सब जीवों के लिए कल्यानकारी हो मंगल मैं हो और हम फ्रसंता के साथ आज के मंगडवार को जी सके ऐसी प्रातका की हमारी सब की मंगल भावना मंगल प्रातना ताकि आज जो गणे से चतुरती है वो ठीक से हम प्राप्त कर सके उसका संदेश और मना सके अस्तुरत प्राप्त